Hello everyone, welcome to study time with new informative video. आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश विधानसभा के एग्ज़ाम के बारे में, जो कि आर ओ, ए आर ओ एवं अन्य पदों के लिए 24 जनवरी को प्रस्तावित है। इसके लिए कई बच्चों ने कुछ सजेशन भी दिए हैं, कुछ उन्होंने अपना बताया भी है कि सर ये करना चाहिए, और साथ ही कुछ बच्चों का कुछ कन्फ्यूज़न भी है कि सर ये क्या चीज़ें ऐसी हैं या नहीं हैं, ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इन सब से पहले बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट यहां पर समय-समय पर मिलती रहती है। तो चलिए अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश विधानसभा के एग्ज़ाम के बारे में। तो देखिए, सबसे पहला जो बच्चों का क्वेश्चन है कि सर इसमें धांधली होगी, ये होगा, विधान परिषद में हुआ था। तो देखिए, इसमें तो कोई दोहरा नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कहा जा सकता कि होगा या नहीं होगा। लेकिन जैसा कि आपने विधान परिषद में देखा था, ओ एम आर जो ओ एम आर खाली छोड़ी गई हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ भी होंगी। तो बच्चों का क्वेश्चन था कि सर हम इसमें क्या करें, क्या एग्ज़ाम ही ना दें? तो देखिए, एग्ज़ाम ना देना तो कोई सॉल्यूशन नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आप युद्ध से ही भाग जाएं तो आप जीत जाएंगे, है ना। हारे हुए तो तब भी आप कहलाएंगे ही। तो आपने जब नौ सौ पचास रुपये का फॉर्म भरा है तो आप एग्ज़ाम देने क्यों नहीं जाएंगे? अब धांधली हो रही है, क्या हो रहा है, वो सब छोड़ दीजिए, ठीक है। तो पहली चीज़ ये है कि आपको एग्ज़ाम देने तो जाना ही जाना है, क्योंकि लगातार बहुत से बच्चों के कमेंट आए कि सर एग्ज़ाम नहीं देना है और ये है वो है, क्या एग्ज़ाम ना दें। तो ये कोई सॉल्यूशन नहीं है इसका कि आप एग्ज़ाम छोड़ दें तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम देने निश्चित तौर पर जाइए। अब भले ही उसमें सीट जितनी भी थी वो आपने पहले ही सोच के रखा होगा कि जब आपने फॉर्म भरा है तो ये सारी चीज़ें पहले ही सोची होंगी कि सीट कम है, है ना, कंपटीशन ज़्यादा है और धांधली एक अलग सवाल है। तो जब आपने फॉर्म भर ही दिया है तो अब ये सोचना कि एग्ज़ाम ही ना दें तो ये कोई वो नहीं है। तो एग्ज़ाम देने आप निश्चित तौर पर जाइए, और जो भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या जिनका भी एग्ज़ाम है उन सबको मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक है। और अब दूसरा सवाल ये है कि कई बच्चे बोल रहे थे कि सर जब हम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो जैसा कि खाली ओ एम आर का सिस्टम चल रहा था विधान परिषद में, तो क्या इसमें भी होगा? तो उन्होंने बोला था ये चीज़ कि आप बता दीजिए, बोल दीजिए। उन्होंने भी अवेयर किया है बच्चों को कि जब आप एग्ज़ाम दे रहे हो एग्ज़ाम हॉल में तो वहाँ अपने आसपास देखते रहें। ये चेतावनी आप लोगों के लिए है कि आप लोग देखते रहें कि आपने तो अपना पेपर अच्छे से किया है, लेकिन आसपास कोई ऐसा तो नहीं है जो ओ एम आर खाली छोड़ा है। अगर ऐसा कोई छोड़ा है तो आप लोगों को निश्चित तौर पर उसका विरोध करना है और विरोध दर्ज भी करना है। ऐसा नहीं कि केवल विरोध के नाम पर विरोध करना है, उसकी ओ एम आर को कटवाना है, पिटवाना है, पूरी तरह से उसकी जो ओ एम आर है उसको डिस्ट्रॉय करवाना है या फिर उससे गोले भरवाने हैं, जो भी हो, मतलब आपको वहाँ वो करना होगा अगर आप ऐसा कुछ पाते हैं। वहाँ पे सी सी टी वी कैमरेज रहते हैं हर कमरे में, हर रूम में, उसमें से भी पता चल जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप एक एक का सी सी टी वी चेक करेंगे। ये तभी होगा जब अगर आपको आसपास खाली कुछ ऐसा दिखता है कि हाँ इतने बच्चों ने या किसी एक ने भी ओ एम आर खाली छोड़ रहा है पूरी तरह से, ऐसा नहीं कुछ क्वेश्चन पूरी तरह से अगर आपको ऐसा कहीं लगता है तो आप निश्चित तौर पर अपने कक्ष निरीक्षक से बोलिए या फिर जो स्कूल में प्रशासन में स्कूल में जो भी हों उनसे बोलिए कि सर इस रूम में ऐसा वैसा हुआ है, जो भी हो। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप ये सब देखें अपने पेपर के साथ साथ अगर ऐसा कुछ हो रहा है, क्योंकि अगर अगर हम आप और ये सब नहीं लड़ेंगे तो आगे कोई नहीं आएगा। तो यही आप लोगों को सलाह है, चेतावनी है कि अपना तो पेपर करना ही है, साथ में आसपास भी देख लेना कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो देख लीजिए, और अगर ऐसा किसी और कोई नज़र में आया तो उसका सपोर्ट भी करना है। ऐसा नहीं कि मेरे रूम में नहीं हुआ तो मैं सपोर्ट नहीं करूँगा। अगर ऐसा कहीं कॉलेज में ही, उसी कॉलेज में किसी और रूम में हुआ है, वो बच्चे बोल रहे हैं तो आपको उनका भी सपोर्ट करना है। तो देखना भी है, आपको अपना भी करना है और ये देखना भी है। तो ये आपको चेतावनी भी है और सलाह भी है। और पेपर देने निश्चित तौर पर जाइए। किसी ने भी आपसे कुछ भी बोला हो कि पेपर मत दीजिए, धांधली हो रही, ये वो हो रहा है, तो आपने पहले ही ये सब चीज़ें जब विधान परिषद में हुआ था तभी आपको पता चल गया था। इसके बावजूद आपने विधानसभा का फॉर्म भरा है और जब भरा है तो पेपर देने जाइए ही जाइए। और देखिए पैसे की बात है कि आने जाने में खर्च होता है, निश्चित तौर पर होगा ही होगा। और जब तक आप बेरोज़गार हैं, कंपटीशन में हैं, ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई ही रहती हैं। आप किसी को अवॉइड नहीं कर सकती कि मैं यहाँ नहीं जाऊँगा तो इतना पैसा बच जाएगा, ये नहीं करूँगा तो इतना पैसा बच जाएगा, इसके लिए बुक नहीं खरीदूँगा तो इतना पैसा बच जाएगा। तो ये सब चीज़ें छोड़ दीजिए और फॉर्म भरा है तो एग्ज़ाम देने निश्चित तौर पर जाइए, सावधान रहिए, सतर्क रहिए। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.